Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं स्पेशल बच्चों के लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको आठ के मल्टीपल फंदे लेकर छः फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। आठ के मल्टीपल देखिए, आप इसमें आठ फंदे गिन लीजिए, फिर से आठ, फिर से आठ, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके छः फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, छः सिलाइयों का डिज़ाइन है और बारह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं तीस फंदे, आठ के मल्टीपल करके और छः फंदे एक्स्ट्रा। डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो रहा है। तो स्टिच के बाद चार फंदे उल्टे, देखिए एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। तो ये देखिए पहला फंदा स्टिच का है, इसे छोड़कर चार उल्टे और चार सीधे। इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से धागा पीछे लेकर जाएंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को अपनी तरफ करेंगे और फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को पीछे ले जाएंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। आपके जितने भी फंदे हों यही आठ आठ फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए। तो लास्ट में आपके पांच फंदे बचेंगे, इनको हम उल्टा ही बुन देंगे। एक, दो, तीन और ये चार। और ये लास्ट का हमारा स्टिच होता है, इसे भी उल्टा ही बुन लेंगे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर।
दूसरी सिलाई पर देखिए, पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये चार फंदे जो हमने सीधी साइड पर उल्टे बुने हैं, इनमें से धागा पीछे करेंगे, एक फंदे को यहाँ सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा। तो चार में से यहाँ एक सीधा, दो उल्टे और एक सीधा। फिर धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे। चार फंदे जो हमारे सीधी साइड पर सीधे बुने हुए हैं उनको हम यहाँ उल्टा बुन देंगे। एक, दो, तीन और ये चार। स्टिच के बाद ये जो हमने आठ फंदे का डिजाइन बनाया, अब इसी को बार बार रिपीट करेंगे। देखिए धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा। अब धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को पीछे करेंगे और फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। जो चार फंदे सीधी साइड पर उल्टे हैं, उल्टी साइड पर इसमें से एक को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। चार हो गए। धागे को अपनी तरफ लाएंगे, चार फंदे जो सीधी साइड पर सीधे हैं इनको हम यहाँ उल्टा बुन देंगे। अब धागा पीछे करेंगे, लास्ट में देखिए पांच फंदे हैं, इनमें से जो चार फंदे सीधी साइड पर उल्टे थे इसका एक फंदा यहाँ सीधा बुन देंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे बीच के उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई ठीक पहली सिलाई के जैसे बनेगी। पहला फंदा स्टिच है, अब चार उल्टे, देखिए एक, दो, तीन और ये चार। धागे को पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। तो पहले फंदे को छोड़कर ये जो चार उल्टे और चार सीधे बनाए, यही आठ आठ फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो पूरी सिलाई को आप ऐसे ही बुन लीजिएगा, चार उल्टे और चार सीधे।
तो ये देखिए, तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई ठीक दूसरी सिलाई के जैसी बनेगी। पहला फंदा स्टिच है, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए सीधे उल्टे आपको साफ-साफ दिखेंगे। एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, यानी जो फंदे आपको जैसे दिखेंगे वैसे ही बना देने हैं। एक सीधा, दो उल्टे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ और चार फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए इसकी फोर्थ सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। सीधे पर सीधा बनाइए और उल्टे फंदे पर उल्टा बुनते हुए इसे कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पहली, तीसरी और पांचवी बिल्कुल सेम टू सेम इसकी सिलाइयाँ बनेंगी। दूसरी, चौथी और छठी ये भी बिल्कुल सेम टू सेम बनेंगी। तो स्टिच के बाद चार फंदे उल्टे, फिर चार फंदे सीधे, फिर चार उल्टे, चार सीधे, यानी जो फंदे आपको जैसे दिखें वैसे ही बुनते हुए आप इसकी पांचवी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड पर, इस पर भी आपको जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बुन दीजिए। पहला फंदा स्टिच है, अब धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा। इस तरह से करते हुए आपने इसकी छठी सिलाई को कंप्लीट कर देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें बनानी तो यही छह सिलाइयाँ हैं, सिर्फ इस डिजाइन की जगह चेंज हो जाएगी। जो ये सीधे फंदे हैं यहाँ उल्टे की जगह पर आ जाएंगे और ये जो उल्टे हैं ये सीधे पर बनेंगे। तो सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है, इसे ध्यान से देख लीजिए। पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब धागे को पीछे करेंगे और ये चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे, एक। अब ये जो सीधे वाले हैं इनको हम उल्टा बुन देंगे, दो, तीन और ये चार। अब फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे। जो चार फंदे उल्टे हैं इनको सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को अपनी तरफ लाएंगे, चार जो सीधे हैं इनको उल्टा बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और चार फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार। फिर धागा पीछे लास्ट में पाँच फंदे बचेंगे। चार इसमें से हम सीधे बुन देंगे और एस स्टिच को धागा अपनी तरफ़ करके उल्टा बुनेंगे। सात सिलाइयाँ डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। आठवीं सिलाई पर देखिए, पहला फंदा एस स्टिच है। अब ये चार फंदे जो हमने सीधी साइड पर सीधे बुने, इनको हम यहाँ उल्टा बुनेंगे। एस स्टिच के बाद चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब ये वाले चार फंदे सीधी साइड पर उल्टे हैं तो धागे को पीछे करेंगे। इसमें से ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, बीच के दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। स्टिच के बाद ये जो आठ फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को अब बार बार रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ़ करके चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को पीछे लेकर जाएँगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाना है। चार उल्टे और जो फंदे हमारे सीधी साइड पर चार उल्टे बनाए थे उसमें से उल्टी साइड पर एक फंदा सीधा बुनेंगे, बीच के दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। अब लास्ट में आपके पांच फंदे बचेंगे, इनको यहाँ आठवीं सिलाई पर उल्टा ही बुन दीजिएगा। नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई ठीक सातवीं सिलाई के जैसे कंप्लीट कर देनी है। जो फंदे सीधे दिखे उनको सीधा बनाइए, जो फंदे आपको उल्टे दिखे उनको उल्टा बनाइए। पूरी सिलाई में चार फंदे सीधे और चार फंदे उल्टे आएंगे। नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। दसवीं सिलाई पर भी आपको जो फंदे उल्टे दिखे उनको उल्टा बनाइए, जो सीधे दिखे उनको सीधा बनाइए। स्टिच के बाद चार फंदे उल्टे आएंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। बस यही आठ आठ फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते हुए इसकी दसवीं सिलाई को कंप्लीट कर देंगे।
तो ये देखिए, दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बनाइए, जो उल्टे हैं उनको उल्टा बनाइए। स्टिच के बाद पूरी सिलाई में चार फंदे सीधे, चार उल्टे, चार सीधे, ऐसे करते हुए इसकी ग्यारहवीं सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। ग्यारहवीं सिलाई कंप्लीट करने के बाद अब आ जाइए इसकी बारहवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बुन लेने हैं। स्टिच के बाद चार उल्टे फंदे हैं और फिर देखिए एक फंदा ये सीधा है, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे और धागा पीछे करके एक फंदा सीधा। तो इस तरह से करते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर देना है। इस डिज़ाइन को बुनने के लिए सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार ले लीजिएगा। अगर आपकी ऊन तीन तार वाली है जिसमें तीन धागे अलग-अलग बने होते हैं तो बॉर्डर में दस नंबर और बॉर्डर के बाद नौ नंबर की सिलाई यूज कीजिएगा। अगर आपकी ऊन इस तरह से हो जिसमें तीन तार अलग-अलग नहीं होते हैं तो बॉर्डर बुनने के लिए आप ग्यारह नंबर की सिलाई यूज कीजिएगा और बॉर्डर के बाद आप दस नंबर की सिलाई यूज कर सकती हैं। तो इस तरह से करते हुए हम इसकी बारहवीं सिलाई को कंप्लीट कर देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बारह सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं बारह बारह सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाइए तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.